नमस्कार दोस्तों, मैं सोनम जैन और आप सभी देख रहे हैं S J Sonam S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है देवरानी जी बहुरानी नहीं नौकरानी बनने के लिए तैयार हो जाइए। यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसी से मिलेंगी आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप जानते हैं जब आप करते हैं वीडियो को लाइक तो मुझे मिलती है नई नई kahaniyan लिखने के लिए प्रेरणा। और हाँ, कहानी को अपनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, जैसे कहानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। लो भाभी, आज फिर नल नहीं आए तो पानी भरने के लिए बाहर जाओ, मेरी तो कमर में दर्द हो रहा है, मैं नहीं जाने वाली, शोभा ने अपनी जेठानी विनीता से कहा। विनीता ने कहा, अरे तू टेंशन क्यों रहती है, गोपाल है ना, वही पानी भरकर लेकर आएगा। गोपाल गोपाल, विनीता ने अपने देवर गोपाल को आवाज़ लगाते हुए कहा। गोपाल ने कहा, भाभी आपने बुलाया? विनीता कहती, हाँ गोपाल, आज नल नहीं आए हैं, तुम जरा बाहर से पानी भरकर लाओगे? वो क्या है ना, हम दोनों को रसोई में भी बहुत काम है, अभी तुम्हारे बड़े भैया आएंगे तो गुस्सा होंगे कि हमने अभी तक खाना नहीं बनाया, यदि तुम पानी भरकर लाओगे तो बहुत मदद हो जाएगी। गोपाल ने कहा, भाभी मैं अभी पानी लेकर आता हूँ, आप चिंता मत कीजिए। अच्छा गोपाल, जल्दी आना। विनीता कहती, वही अभी सब्जी बनाना भी बाकी है और तुम्हें तो पता है मुझे तुम्हारे हाथ की सब्जी बहुत पसंद है। हाँ भाभी अभी आता हूँ, कहकर गोपाल पानी भरने के लिए नीचे चला जाता। तब शोभा कहती, भाभी गोपाल तो आपकी हर एक बात मानता है। तब विनीता ने कहा, आखिर मानेगा क्यों नहीं, मेरा रारा देवर जो है वह तो है। शोभा कहती और दोनों हंसने रखते। शोभा विनीता इस घर की बड़ी बहुएं हैं और गोपाल की बड़ी भाभी, दोनों ही बहुत चतुर चालाक हैं और गोपाल एकदम सीधा साधा। गोपाल जब दस वर्ष का था तो उसके माता-पिता का एक कार एक्सीडेंट एक्सीडेंट में देहांत हो जाता। माता-पिता के जाने के बाद गोपाल अपने बड़े भाइयों की जिम्मेदारी था। बड़े भैया सुधीर इक्कीस वर्ष के थे और पढ़ाई में होशियार होने के कारण उनकी जॉब भी जल्दी लग जाती और दो महीने बाद ही सुधीर की शादी विनीता से हो जाती। विनीता घर में आती तो गोपाल को भाभी के रूप में माँ मिल चुकी थी। विनीता भी गोपाल को अपने बेटे की तरह मानती या यह कहा जाए मानने का नाटक करती। सबको यह जताती थी कि वह गोपाल से बहुत प्यार करती है और गोपाल से भी हमेशा अच्छा ही व्यवहार करती थी। लेकिन इस सब में विनीता का रारस था, वह गोपाल को अपनी उंगलियों पर नचाना जो चाहती थी। इसलिए विनीता ने गोपाल को चौथी क्लास के बाद स्कूल भी जाने नहीं दिया। विनीता कोई ना कोई बहाना बनाकर गोपाल को स्कूल जाने से रोक लेती। कभी कहती, गोपाल, आज ना मेरे सिर में बहुत दर्द हो रहा है, तुम स्कूल मत जाओ और घर पर रुककर मेरी घर के कामों में मदद करो। गोपाल अपनी भाभी डाल रहा था, इसलिए उनकी हर बात भी मानता था और जब भी भाभी स्कूल जाने से मना करती तो गोपाल भी स्कूल नहीं जाता, क्योंकि उसे भी स्कूल जाना कहीं ना कहीं नापसंद था। विनीता गोपाल को घर पर रोकती और घर के सारे काम बहाने बनाकर करवा लेती। गोपाल, मेरे सिर में दर्द हो रहा है, तुम पोछा लगा दो ना। गोपाल, आज मेरी कमर में दर्द है, एक काम करो ना, यह सारे बर्तन साफ कर दो। अब तो यह हर दिन का हो गया था। गोपाल घर का काम करता था और विनीता आराम से बैठकर टीवी देखती थी। विनीता की नज़रों में गोपाल की अहमियत घर के नौकर की थी और गोपाल के बड़े भाई सुधीर कभी गोपाल से गुस्सा होते कि तुम अपनी पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं देता, तो उसकी भाभी विनीता उससे बचा रहती और कहती, आपकी नज़र में सिर्फ पढ़ाई ही अहमियत रखती है, खुद का छोटा भाई नहीं रखता। उसका पढ़ाई में मन नहीं है तो क्या हो गया, जो लोग पढ़ते नहीं हैं तो क्या वही कुछ कर नहीं सकते? और आप मेरे देवर को डांटना बंद कीजिए। सुधीर सुबह से ऑफिस चला जाता था और शाम को जब तक आता तब तक विनीता गोपाल से घर के सारे काम भी करा देती थी और गोपाल से यह भी कहती थी कि तुम अपने बड़े भैया से मत कहना कि तुम स्कूल नहीं जाते हो और घर पर मेरे साथ घर के काम करते हो। यदि तुम्हारे बड़े भैया को पता चला तो वह तुम पर और मुझ पर दोनों पर बहुत गुस्सा होंगे। गोपाल अपनी भाभी की बात मान जाता और अपने बड़े भैया से कभी कुछ नहीं कहता। दो वर्ष बाद गोपाल के मंझले भाई रोहन की भी नौकरी लग जाती और उसकी शादी शोभा से हो जाती। शोभा भी विनीता की तरह चतुर और चालाक थी, इसलिए दोनों की आपस में बहुत अच्छे से बन रही थी। और अब शोभा भी विनीता की तरह गोपाल से घर के काम कराने लगी और सीधा साधा गोपाल अपनी दोनों भाभी की हर बात मानता। और आज ग्यारह वर्ष बाद भी गोपाल अपनी भाभी की हर बात मान रहा था। गोपाल की उम्र इक्कीस वर्ष हो गई थी और आज भी गोपाल अपनी भाभियों की घर के हर काम में मदद करता था। शोभा विनीता से कहती, भाभी, गोपाल तो अभी तक पानी लेकर नहीं आया, ना जाने नीचे क्या कर रहा है, अब यही सब्जी कौन बनाएगा? विनीता ने कहा, तुम चिंता मत करो, वही गोपाल आकर सब कर लेगा। तभी गोपाल पानी भरकर आता और सब्जी बनाने लग जाता। सुधीर और रोहन ऑफिस के लिए तैयार होते और अपना लंच बॉक्स लेकर जाने लगते। तभी रमेश काका आते और कहते, सुधीर, रोहन, मैं तुमसे ही मिलने आया था। काका जी, आपको हमसे क्या काम था? सुधीर और रोहन ने कहा। तभी शोभा कहती, रो भाभी फिर आ गया गोपाल का हितैषी, जरूर यही कहने के लिए आया होगा कि गोपाल अब बड़ा हो चुका है, अब उसकी शादी कर दो। आखिर पिताजी के बचपन के दोस्त जो हैं, इसलिए उन्हें हमेशा गोपाल की चिंता रहती ही है।
तब रमेश काका कहते, सुधीर यह फोटो तो देखो, वंदना की है, तुम्हारे पिताजी के अच्छे दोस्त हैं, उनकी बेटी है। वंदना पास के ही गांव में रहती है, घर के हर एक काम में निपुण है और गोपाल भी इक्कीस वर्ष का हो गया है, तो मुझे लगता है कि अब दोनों की शादी कर देनी चाहिए, जिससे गोपाल को भी अपनी जिम्मेदारियां समझ में आएंगी। आखिर कब तक वह घर पर अपनी भाभियों के साथ काम करेगा। यह सुनकर शोभा और विनीता दोनों को गुस्सा आता। विनीता रमेश काका से कहती, काका जी आप कहना क्या चाहते हैं? हम देवर जी से नहीं कहते कि वह घर का काम करें, वह स्वयं अपनी मर्जी से करते हैं। तब रमेश काका ने कहा, अरे बहू तुम तो बुरा मान गई, मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि गोपाल की शादी होगी तो उसे अपनी जिम्मेदारियां समझ में आएंगी और तुम ही जरा देखो इस लड़की को, नाम वंदना है, एकदम सीधी साधी है और गांव की है और घर का हर एक काम बहुत अच्छे से जानती है और ऐसी लड़की तुम्हारे घर की बहू बनेगी तो तुम्हें भी तो घर के कामों में मदद हो जाएगी, नखरेली तो बिल्कुल ही नहीं। वंदना की फोटो देखने के बाद विनीता कहती है, वैसे काका जी आप सही कह रहे हैं, हमें गोपाल की शादी कर देनी चाहिए, क्यों जी? विनीता ने सुधीर से पूछा। सुधीर ने कहा, भाई देवरानी तुम्हारी है तो तुम ही पसंद करो, वैसे भी मुझे और रोहन को ऑफिस के लिए देर हो रही है तो हम ऑफिस जाते हैं और काका जी आप चाय नाश्ता कर कर ही जाना। कहते हुए सुधीर और रोहन ऑफिस चले जाते और काका जी वहीं सोफे पर बैठ जाते। तभी विनीता शोभा से कहती, शोभा जरा काका जी के लिए चाय नाश्ता तो लेकर आओ। तब शोभा मन में सोचती, भाभी को क्या हो गया, इस बुढ़ऊ की इतनी चिंता क्यों कर रही हैं? वैसे तो जब भी घर पर आता है तो भाभी इसे भगा देती हैं, तो आज इतनी खातिरदारी क्यों? और विनीता रमेश काका से पूछती, क्या सच में यह लड़की घर के हर एक काम जानती है? हाँ हाँ बहू, घर के हर एक काम जानती है, रमेश काका ने कहा। लेकिन बहू एक परेशानी है। विनीता ने पूछा, क्या काका जी? लड़की का परिवार गरीब है और वह दहेज में एक रुपये भी नहीं दे सकता। विनीता ने कहा, दहेज की जरूरत किसे है काका जी, हमारे घर में कौन सी किस चीज़ की कमी है? आप तो बस एक काम कीजिएगा, लड़की के परिवार से कह दीजिएगा कि हम बहुत जल्द लड़की को देखने के लिए आ रहे हैं। काका जी ने कहा, ठीक है बहू, तुम कहती हो तो कह दूंगा। कहकर रमेश काका वहां से चले जाते और शोभा विनीता से कहती, भाभी आपकी तबीयत तो ठीक है, आप क्या कह रही हैं गोपाल की शादी? यदि गोपाल की शादी हो गई तो हमारा क्या होगा? विनीता ने कहा, मैं कोई भी काम बिना सोचे समझे नहीं करती। नाम वंदना है और शकल से सीधी साधी है, गांव की है, इसलिए ज़्यादा पढ़ी लिखी भी नहीं होगी और घर के हर एक काम में निपुण है। तो जरा सोच, इसके आने के बाद तो हमारे ऐसे हम तो महारानी की तरह रहेंगे और अपने।
घर की देवरानी को बनाएँगे नौकरानी। पर भाभी, आप इतने यकीन के साथ कैसे कह सकती हैं कि जो हम कहेंगे वही यह करेगी? आकर यदि नखरे दिखाने लगी तो? तब विनीता ने कहा, ऐसा कुछ नहीं होगा, तू चिंता मत कर। और वैसे भी जब हम इसे देखने के लिए जाएँगे तो इसके बारे में सब कुछ पूछताछ कर लेंगे। ठीक है भाभी, आप कहती हैं तो सही होगा, लेकिन भाभी आपको नहीं लगता कि अब देवर जी की शादी कर ही रहे हैं तो एक ऐसी लड़की से करते जो अपने साथ बहुत सा दहेज लेकर आती। तब विनीता ने कहा, पागल हो गई है क्या? यदि दहेज लेकर आती तो अपने मायके का गुरूर नहीं दिखाती? फिर उस लड़की से हम अपने देवर जी की शादी कर कर अपने लिए आफत मोल लेते क्या? गरीब है इसलिए तो हमारी उंगलियों पर नाचेगी, जैसे कि अभी देवर जी नाचते आ रहे हैं। तो अब देवरानी जी के स्वागत की तैयारियां हमें कर लेनी चाहिए। कहते हुए दोनों हंसने लगती। क्या सच में वंदना इतनी सीधी थी जितनी शोभा और विनीता सोच रही थी? क्या शोभा और विनीता वंदना को देवरानी से नौकरानी बना पाएंगी या वंदना चढ़ेगी नहरे पर दहरा? जानने के लिए कहानी का अगला भाग जरूर देखें, जिसके लिए कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि जब भी मैं लेकर आऊँ कहानी का नया भाग तो आप सभी को पता चल सके। कहानी पसंद आने पर अपनों के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.